चलिए दोस्तों, बनाते हैं बहुत ही हेल्दी चुकंदर का पराठा।
Sandhya Ji Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
आप सभी को पता है कि चुकंदर इतना हेल्दी होता है, लेकिन बहुत कम लोगों को पसंद आता है। तो एक चुकंदर को मैंने धो के कद्दूकस करके रखा है और थोड़े से पनीर का इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। और इसमें डालने के लिए थोड़ा सा नमक है, धनिया का पत्ता है, थोड़े से चिली फ्लेक का इस्तेमाल करेंगे और कुछ भी नहीं चाहिए। और ये पराठा बहुत ही टेस्टी होता है, मेरी बेटी को ये पराठा बहुत पसंद है, उसी के लिए मैं बना रही हूँ ये। जिस आटे का हम रोटी बनाते हैं उसी का इस्तेमाल करेंगे। तो एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे और इस तरीक़ा से फोल्ड कर लेंगे ताकि उसमें हल्के निशान दिखने लगे। आपको दिख रहे होंगे चार बॉक्स बन गए हैं इसमें। अब दो बॉक्स में डालेंगे हम चुकंदर कद्दूकस किया हुआ और दो बॉक्स में डालेंगे पनीर। इस तरीके से हम चारों बॉक्स को सेट कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा नमक डालेंगे और थोड़ा सा धनिया का पत्ता डालेंगे और चिली फ्लेक्स डालेंगे। और ये पराठा बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों, एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिए। और एक कट लगाएंगे इस तरीक़ा से, आप देख सकते हैं बीच में से एक कट लगा दिया है मैंने। और एक हिस्से को उठा के इसके ऊपर रख देंगे और दूसरे हिस्से को भी उठा के हम पनीर वाले हिस्से पर रख देंगे। और जो किनारी है उसको हम थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि बाहर ना निकले इस तरीके से। और चलिए थोड़ा सा आटा डालेंगे और इसको हम हल्के हाथों से बेल लेते हैं। ज़्यादा तेज़ नहीं बेलेंगे दोस्तों, नहीं तो ये फट के निकलने लगता है। तो हल्के हाथों से हम बेलन चला लेंगे इस पर। और ये लीजिए पराठा हमारा तैयार हो गया है। और बिल्कुल सेम प्रोसेस से एक और पराठा बना लेते हैं दोस्तों। ये देखिए इस तरीके से। और इसको भी हम इसी तरीक़े से फोल्ड कर देंगे और थोड़ा सा आटा डाल के इसको भी हम बेल लेंगे। तो चलिए इनको अब सेकेंगे। तो गैस पे रख दिया है मैंने तवा और तवा जैसे गर्म होता है उसमें डालेंगे हम पराठा और पराठे के ऊपर डालेंगे घी। तो ऊपर साइड में हम घी लगा देंगे और फिर इसको हम पलट देंगे और बिल्कुल उलट के पलट के लाल होने तक इस पराठे को हम बनाएंगे दोस्तों। बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार मेरे कहने पे ज़रूर बना के ट्राई करिए। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी पराठा हमारा तैयार हो गया। तो हम चलिए दूसरे पराठे को भी इसी तरीक़ा से सेक लेते हैं। और ये लीजिए Healthy Paratha हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो इसको आज मैं सर्व करूँगी मटर पनीर की सब्ज़ी और मूली के अचार और ऑरेंज के अचार के साथ। बहुत ही टेस्टी लगता है पराठा और अचार मिल जाए तो कुछ नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं इसके लेयर भी कितने अच्छे से खुल रहे हैं और बहुत ही टेस्टी पराठा बना है दोस्तों। तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।